अब तो फॉन नया खरीदा ही लिए जाते है क्योंके फॉन सस्ता होगा पाकिस्तान चोड़के बाग चुक्त कि यह इसलामी जमूरिया पाकिस्तान है मुसल्मानों के खिलाव मेसा से शाजी доступ होती रही है इस पुरे संसार में जितने प्रजाति या उन प्रजातिओं में एक प्रजाति का नाम है मुसल्मान और यह विक्टम काड इतना अच्छे से प्लेय करते हैं चायब वो पुरे विश्व में कहीं खही पाकिस्टानी मुसलमान की पूरी दुनिया हम को आगे बढ़ने नहीं दे रही है तो जहीं दोस्तों डीयस रेकिक और विडिये में आप सभी का स्वागत है तो आज इस विले पमलग रियाग करने वाले हैं वो है इंडियन मीडिया लेटेस्ट चानल का जिनके वीडियो का ट एपल आइफोन ने भी भारत के अंदर एक आउटलोट खोल दिया एक मुंबई में खोल दिया बीकेसी में एक दिल्ली में खुल जाएगा साकेत में और मुंबई वाले की ओपनिंग करने आए थे एपल के CEO टीम को तो पाकिस्टानी को जलने के लिए सिरफ इतने काफी है य हजारों लोग बेरोजगार हो गए एलसी ना खुलने की वज़ा से 400 इंजीनियर समें 3000 मुलाजमीन बेरोजगार हो गए मुलक में जारी माली वर डालर बहरान के बाइस मकामी सता पर मुबाइल की मैनुफेक्चरिंग के लिए लगने वाली योनिट भी बंद होना शुरू ह गई आटो कमपनियों के बाद मुबाइल फॉन्स बनाने वाली कमपनियों ने भी मुबाइल फून एसेंबलिंग योनिट्स बंद करना शुरू कर दिये जिससे हजारों मुलाजमतें बेरोजगार होने का इनकिशाफ हुआ डॉलर की कमी के 22 पहले इंडस मोटर और किया मोटर्स ने अपनी पॉडक्शन को आर्जी तोर पर बंद किया अब तीन बड़ी मुल्टी नेशनल कमपनियों ने अपने सेल फून एसेंबलिंग यूनिट्स को बंद कर दिया है यही तो क्यामत है एक और कमाल की बाद पिछले साथ आठ बने से पाकिस्तान में कोई नया फोन लोंची नहीं हुआ क्योंकि जित्ती भी मेनिफेक्शिंग कंपनिया थी सब पाकिस्तान चोड़के बाग चुकि यह इसलामी जमूरिया पाकिस्तान है और एसे में अपाकिस्तान को तो गरम तो पर रखे पोपफोन की तरह उचने लगे बिल बिनाने लगे कलेज़ा फट गया और पूरे पाकिस्तान में आकार मच गया कि भारत में अप्ल फोन फोन पार पीसे नहीं होते एपल मुबायल के इंडिया में आ जाने से ये तड़फ रहे हैं मगर बदकिस्मत ही देखिए और इन गदों को ये भी नहीं बता कि बारत के अंदर तो एपल फोन की मैनिफेक्शिंग भी होती है तो हमें ना पाकिस्तानियों ग्यान दुरूस्त करने के लिए और इनके जलेबे नमख च्ड़क ने कि लिए ऐसे नहीं चलेगा ऑफिशली एपल इंडिया में आने के बाद में पाकिस्तान की मीडिया का क्या रियक्शन है ये देखिए पहली बार इंडिया में एपल का स्टैनलोन स्टोर जो है इंडिया का पहला आफिशियल एपल सोर मंबई में ओपन हो चुका है। पाकिस्तान के अंदर हम बड़ी कोशिश करते रहे हैं कि जनाब बड़े-बड़े स्पोर्ट्समेन आएं बड़े लोग आएं ता के पाकिस्तान का इमिज बेतर हो लेकिन एक एपल के सी ओ टिम कुक जो है वो इंडिया है और पूरी दुनिया ने इसको हाइलाइट किया है। कि जो मुझे सीजी की तक्लीफ हो यह है कि हमारी उमीदें टूट गई है। अक्रॉस दबॉर्डर क्या हो रहा है। अक्रॉस दबॉर्डर यह हो रहा है कि दुनिया की सबसे बड़ी टेक कंपनी आपको बताई है आपल उसके टिम कुक जो है वो माधुरी के साथ खाना खा प्रिकते भी एं लेकिन फिर भी व्यहां पर बड़ी बड़ी कंपनी जैसा के एपल की अगर बात करें एवण सेमसंग भी आपनी मैनुफेक्ट्रिंग को हटा चुकी है चाइनीज कंपनी भी काफी हां तक यहां से मैनुफेक्ट्रिंग खतम करनी करते नजर आ रहे हैं आखिर क्या वज़ा है कि मल्टी नैशनल कंपनी का ट्रस्ट पाकिस्तान से कम होता नजर आ अब तो कोन नया खरीदा ही लिजातका क्यों कि फॉन सब्सक्राइब करेंडा होता है और यह आप देख लेना यह उनके हां हो रहा है जली ना तेरी भी जली ना वे चल करने एकॉनमी भी अच्छी उनकी चल रही है थोड़ से मॉडरेट भी है थोड़ा सा अच्छा बात नही पाकिस्तान की मीडिया तो छोड़ो पाकिस्तान की औवाम भी छھाती कूट रही है कि एपल कैसे इंडिया की बात करें जैसे मने बोले है वहां पे अभी रिसेंटी आज कल की खबर है कि वहां पे एपल स्टोर ओप उन्हें देखें कहने का मकसद यह है कि मरान खान की एकुमत आई ठीक है उसमें ओपो कंपनी भी आई पाकिस्तान में इन्फिनिक्स कंपनी भी आई टेकनो भी आई सेंक सैंग भी आई उन्होंने अपनी फैक्ट्रिय नगाई यह नों लगा उन्होंने लगाई जैसे इमरान खान की कुमत खतम ही ठीक है अब एक calculation को पहले 35,000 पेगी दियरी की वो 60,000 पेगी कैसे देगी ठीक है टेक्सिज इतने लगा दी है उन्होंने उन्होंने अपनी फैक्टरी बंद की अपने जिदर पहले उनके गुदाम थे जो भी फैक्टरी थी उदर चले के अब आपके बास है अगर आईपून की बात करें या और दूसर यार इंडिया ये हमारे से नीचे है फलाना आज आज आगे आप उदर देखें तो भी उन्होंने कितनी तरक्की किया है आज पाकिस्तान में एक चीज 20,000 पे किया उदर जा के देखें आपको वही चीज 10,000 पे में मिलेगी आपने ज्यादा बताया है वह 6,000 में पाल दे र इस पूरे संसार में जितनी प्रजातिया उन प्रजातियों में एक प्रजाति का नाम है मुसल्मान और ये विक्टम कार्ड इतना अच्छे से प्ले करते हैं चाया वो पूरे विश्व में कहीं का भी मुसल्मान हो इस सबसे अच्छा विक्टम कार्ड अगर कोई खेलता है तो ये मुसल्मान कहलते हैं और उन मुसल्मानों में भी सबसे आगे है पाकिस्टानी मुसल्मान कि पूरी दुनिया हम को आगे बढ़ने नहीं दे रही है अब आपका ख्याल है जो बाहर की कम्रिया वो यहुदों सारे ही है ना को मुसल्मान तो नहीं है अपने का आजाती है इसलाम ये जलती है और कौन सी तरकी से दुनिया जलती है है और कौन सी वो दुनिया जो तुमको आगे बढ़ता हुआ देखना नहीं चाहते हैं अगर यहूद नसारा जी ने हम कहते हैं दुश्मन है कभी सक्के नहीं हो सकते यहां पे सारे आप इस ट्रेम कैमरा मैं अगर गुमाएं हर प्रोड़क्ट हर चीज यहां पर उन्हीं की है हम एक दर्फ पर उनके खलाफ भी बात करते हैं और दूसर नमर पर यहां से कंपनी उन्हें तो चाहिए फिर यहां लेकि हैं सौदिया हमारी मदद को क्या तियार नहीं है अभी भी नहीं तियार है वह मुस्लिम तो एक नाम की है आपको भी पता वहां पे क्या हुरा है मैं नियोन शार बना है वहाँ पे जूए खाने कलाब सारा कुछ चाहए युएई हैं चाहए सौधी ऐरे भी आ परतमलों पार उर्फ और से ौर्टेर पर राइड दे लिया है और तो ये राइड नहीं होते हैं आफसे सलम के दोर में भी तो यही था ना लेकिन और तो को घर से निकलने की अजासत मजबूरी की हालत में थी अब वहां पे क्या है कि जिसने सिम बेचनी ना और अच्छा मुसल्मान है वो कौन से इस सब्सक्राइब जो पूरी दुनिया मे एक होके मुसल्मान है ना वो तुर्की वने हैं जिन्होंने हमेशा ही बाहिड की ताकतों का बाइगाड किया और उसके बाद फिर था सदाम हुसान से पहले था थोड़ा सा नालिज आज़ेगा थोड़ा मेरे पास आज़ेगा आपने तुर्क का बोला कि वो सबसे ज्यादा मुसलिम है यह अच्छे मुसलिम है आपको पता है यूरप को कितना फालोव कर रहे हैं और वो अपने आपको सैक इसलामी कंट्री तो हैं लेकिन खाथ ही साथ वह यह कहते हैं कि भाई हम सैकुलर हैं मैं वही तो बात कर रहा हुँ ना कि जो उनके कुछ जो लोग कुछ काफी हद तक है क्योंकि मैंने देखा है आश के रसूल भी हैं लेकिन उसके बाद आपको पता फाशी भी वहां पे भी हैं तुर्की में है क्यों यह अपने आपको ठीक करना है मुझे और आपको अपने आपको ठीक करना है मैं मुसल्मान हूआप मुसल्मान है हमें अपने तो मेरे बाइ टुमको आगे बढ़ने से कोई नहीं रוכता टूम्हारी जो हरकते ना वही तुम्हें आगे बढ़ने से रूखती अपना आएफ़ोन के इंड्य ले ले लाएंग हो डात का करवा दिए आप लोग अपना घाल लगया आपको वाया आपके लिए पाकिसान से यह लटेड़ वीडियो लाता रहे ता जय हिंद कि नहीं घय S專rt कर दोस्तों इसे को वीडियो समाब तुत और यह बहुत खुशी की बात है यह बड़ी समा मत अई-पोन हमारे हिंड्या झाल झाल